हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे summary writing. Without wasting time let's begin कि summary किसे कहते हैं। सिंपल वर्ड्स में कहा जाए तो summary एक ब्रीफ स्टेटमेंट होता है और account of the main points of something. For example, आपको एक ओरिजिनल टेक्स्ट दिया जाएगा, whatsoever the text is, it's a novel, lengthy text भी हो सकता है, शॉर्ट स्टोरी भी हो सकता है, या कोई रीडिंग पैसेज भी हो सकती है, एनीथिंग, ठीक है। सो उसको आप सिंपल अपने वर्ड्स में शॉर्ट करके मेन पॉइंट्स को समराइज़ करना आपका summary कहलाता है। So remember one thing, you use your own language, your own words to discuss the main points of the original text. ये ओरिजिनल टेक्स्ट जो आपको गिवन टेक्स्ट होगा उसे कहेंगे। ये लेंथी टेक्स्ट भी हो सकता है, कोई शॉर्ट टेक्स्ट भी हो सकता है, एक छोटा सा पैसेज भी हो सकता है। सो गुड summary writing ये इंडिकेट करता है कि आपने क्लियरली समझा हुआ है ओरिजिनल टेक्स्ट को, या सिंपल वर्ड्स में हम ये कह सकते हैं एक अच्छा summary लिखने के लिए आपको उस ओरिजिनल टेक्स्ट को सही तरीके से पढ़ना है, उसे सही तरीके से सम, समझना है ताकि आप मेन पॉइंट्स को आइडेंटिफाई कर सके उस ओरिजिनल टेक्स्ट के अंदर और उन्हीं मेन पॉइंट्स को अपने वर्ड्स में रीस्टेट करना summary कहलाता है। So basically yes, it's a technical skill है जो कि डिमॉन्स्ट्रेट करता है, जो कि शो करता है आपकी रीडिंग कंप्रीहेंशन को कि आपने कितना समझा हुआ है उस ओरिजिनल टेक्स्ट को और उसको किस किस तरीके से आप रिप्रोड्यूस कर पाते हैं अपने वर्ड्स के में, ठीक है। उसको writing एबिलिटी कहा जाए। एक अच्छे summary जो है वो सिंपली इंटरप्रिटेशन या एनालिसिस ऑफ द टेक्स्ट नहीं होगा, rather than it's it's cover the main points of the original text in your own words, एक कंडेंस फॉर्म में, एक शॉर्ट प्रिसाइज फॉर्म में, और जो कि ईज़िली समझ में आ सके और रीडर को, जो कि जिसने ओरिजिनल टेक्स्ट ना पढ़ा हो, ठीक है, वो summary ही पढ़ ले तो उसको ओरिजिनल टेक्स्ट के मेन पॉइंट्स उसको इनडायरेक्टली समझ में आ सके without reading the original text. So purpose यही है summary का, आपका टाइम सेव करना, ताकि आपको पूरा टेक्स्ट पढ़ना ना पड़े, उसका शॉर्ट summary पढ़ के आप उसका एसेंस फाइंड कर सकते हैं, मेन पॉइंट्स फाइंड कर सकते हैं कि ओरिजिनल टेक्स्ट के अंदर क्या है। यही है इसका बेनिफिशियल या इसका यूज़ कि ये आपका टाइम सेव करता है summary. फॉर एग्ज़ाम्पल, ज़्यादातर सेमेस्टर्स में, यूनिवर्सिटीज़ में आपको ऑफ़र होगा plays, if you are student of B S English, तो आपको बहुत सारे नॉवेल्स पढ़ने होंगे, बहुत सारे प्लेस पढ़ने होंगे, चाहे उर्दू लिटरेचर को, इंग्लिश लिटरेचर के हो, ठीक है। तो आपके पास इतना टाइम नहीं होता सेमेस्टर सिस्टम में कि पूरे पूरे आप टेक्स्ट को पढ़ ले उसके। So you go through the summary, detail summary of that novel और प्ले, जिससे आपको पूरा उस प्ले का क्रक्स समझ में आएगा कि उस प्ले के अंदर मेन पॉइंट्स क्या है, किस चीज़ की बात हो रही है। So now we are going to discuss about some steps of summary writing. कौन कौन से स्टेप्स है जिनको फॉलो करके हम अच्छा summary लिख सकते हैं। So we have certain steps, certain points है जिनका ख्याल रखना है एक summary लिखते हुए। इनको मैं डिटेल के साथ भी एक्सप्लेन करूँगा। The first one is your read the literature, gather the main ideas, rewording करनी है, उसको सही तरीके से ऑर्गेनाइज करना है, एक थीसिस स्टेटमेंट आपने क्रिएट करनी है और शॉर्ट सा ड्राफ्ट बना देंगे। उसी ड्राफ्ट को रिव्यू करके रिवाइज करके आखिर में फाइनलाइज आपका summary तैयार होगा। सो ईच स्टेप को डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे। पहला हमारे पास स्टेप जो आता है वो है रीड लिटरेचर, यानी सिंपल वर्ड से हम इसको लिटरेचर रिव्यू भी कह सकते हैं। यानी जिस टेक्स्ट का आपने summary लिखना है उस टेक्स्ट को पढ़ना रीड लिटरेचर कहलाएगा। फॉर एग्ज़ाम्पल आपको कोई नॉवल का, किसी नॉवल का summary लिखना हो या किसी शॉर्ट स्टोरी का summary लिखना हो या आपको summary लिखना हो किसी रीडिंग पैसेज का, ठीक है, व्हाटसोएवर द टेक्स्ट जिसको मैं नाम देता हूँ ओरिजिनल पीस ऑफ वर्क या ओरिजिनल टेक्स्ट, ठीक है, जिसका आपने summary लिखना है। तो सबसे पहला स्टेप आपका ये होगा कि आप summary लिखने के लिए, ठीक है, पढ़ने के लिए तो आपके पास तैयार हाँ summary आपको मिलता है, ठीक है, बट जब आपने लिखना हो summary तो उस ओरिजिनल टेक्स्ट को सही तरीके से पढ़ेंगे, उसके जो है फोकस करेंगे, फोकस रीडिंग के साथ उसके मेन पॉइंट्स को आप जो है आइडेंटिफाई करेंगे ओरिजिनल टेक्स्ट के अंदर, ठीक है। एंड then आप क्या करेंगे फर्स्ट रीडिंग में, obviously you can skip some points, आपसे कुछ पॉइंट्स स्किप हो सकते हैं फर्स्ट रीडिंग में। You need to read it again, एक और दफ़े इसको रीड देनी है। और सेकेंड रीडिंग में आप देखेंगे कि कोई पॉइंट रह तो नहीं गया जो कि मेन पॉइंट हो, जिसका summary में होना लाजमी हो, तो सेकेंड रीडिंग में आप उस पॉइंट को कवर करेंगे अंडरलाइन करके और एक जर्नल सा ओवरव्यू करेंगे कि सारे पॉइंट्स तो कवर कर दिए कि नहीं। सेकंड हमारे पास आ जाता है gather the main idea of the original text. Original text के सिर्फ मेन पॉइंट्स या मेन आइडियाज़ आपने उठाने हैं, सारे डिटेल्स नहीं, क्योंकि summary हमारे पास शॉर्ट होता है, प्रिसाइज होता है, तो उसके अंदर इतने डिटेल्स नहीं होने चाहिए, रदर सिर्फ मेन पॉइंट्स होने चाहिए। So you can take time to reflect on what you have read और इम्पोर्टेंट पॉइंट्स को आपने नोट डाउन करना है जिनको ऑथर डिस्कस करना चाहता है, अपने टेक्स्ट के अंदर डिलीवर करना चाहता है, ठीक है। और ये सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स आप उन, उसी को मेंटेन कर सकते हैं, यानी ऑर्गेनाइजेशन ना सीक्वेंस ऑफ इवेंट जो ओरिजिनल टेक्स्ट के अंदर है मोस्टली summary के अंदर उसी को मेंटेन किया जाता है, लेकिन प्रेसी के अंदर हम देखेंगे कि आप उस सीक्वेंस को चेंज कर सकते हैं। I will discuss about the differences as well, क्योंकि बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं बिटवीन summary एंड प्रेसी कि इनका क्या डिफरेंस है। सो यू हैव टू, ठीक है, हर उस पर माइनर पॉइंट्स पे ज़्यादा फोकस नहीं करनी, रादर देन जो मोटे मोटे मेजर पॉइंट्स है, मेजर आइडियाज़ है, उनके ऊपर आपने फोकस करना है। सो उसको डिटरमिन करने के लिए आप क्वेश्चंस पूछेंगे, डब्ल्यू एच क्वेश्चन पूछेंगे ख़ुद से कि हु, कि ओरिजिनल टेक्स्ट या आर्टिकल आपको दिया गया है तो आप पूछेंगे क्वेश्चन कि who wrote the article, what the article is about, या उसका क्या कंसर्न है, when and where it takes place, और why the author has written about it. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वाई, ये क्यों लिखी गई, क्योंकि ये वाई ही आंसर करता है आपके मेन पॉइंट्स को कि ऑथर का क्या मकसद है उस आर्टिकल को लिखने का। सो उसी पर्पस को आप अपनी summary के अंदर रिस्टेट करते हैं। और how the author communicates through the text, उस टेक्स्ट के अंदर उसने किस तरह डिलीवर किया हुआ है अपने मैसेज को। अगला स्टेप हमारे पास आ जाता है नोट टेकिंग। जो ही आप लिखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को आप नोट डाउन करते हैं, और I tell you कि आप एक दफ़ा रीड नहीं करते, रदर देन आप सेकेंड रीड भी इसको देते हैं ताकि कोई चीज़ मिसिंग ना हो, कोई मेन पॉइंट मिसिंग ना हो। सो इस सेकेंड रीडिंग को हम एक्टिव रीडिंग कहते हैं, जिसके अंदर आप, आप सिर्फ मेजर पॉइंट्स को देखते हैं कि कोई मेजर पॉइंट्स रह तो नहीं गया, आल्दो प्रीवियसली आपने एक रीड दिया हुआ है। This is your second reading, ठीक है। And then this time marking the important points को आपने मार्क करना है, हाईलाइट करना है। आप टॉपिक सेंटेंस जो कि मेजर पॉइंट होता है किसी भी पैराग्राफ का, या थीसिस स्टेटमेंट जो कि मेजर पॉइंट होता है ओवरऑल उस पैसेज का, उन चीज़ों का आपने ख़ास ख्याल रखना है, उनको अपने summary में मेंशन करना है, ठीक है। इम्पोर्टेंट इवेंट्स को आप डिस्कस करेंगे और जो मेजर पॉइंट्स है उनको आपने बिल्कुल भी नहीं छोड़ने हैं। एंड then कम आ, आ जाता है आपके पास ऑर्गेनाइज योर नोट्स। आपने जो नोट्स बनाए हैं उस ओरिजिनल टेक्स्ट को पढ़ के उसको किस सीक्वेंस में लिखना है, किस ऑर्डर में लिखना है, वो ये कि आप ओरिजिनल ऑर्डर को ही मेंटेन करेंगे। Organize the information you have collected उस ओरिजिनल टेक्स्ट के अंदर है, उसी ऑर्डर को आप मेंटेन कर सकते हैं। इलाबरेट करेंगे मेजर पॉइंट्स को, क्लैरिफाई करेंगे मेजर पॉइंट्स में जो इंफॉर्मेशन है उसको। But keep in mind one thing कि आप सिंपल वर्ड्स में अपने लैंग्वेज में लिखेंगे ताकि पढ़ने वाले को आसानी हो। And then create a thesis statement. Thesis statement जो कि मेजर पॉइंट होता है, मेन आइडिया होता है ओरिजिनल टेक्स्ट का, उसको मेंशन हमेशा करना है, भूलना नहीं है। एंड then ये डिमॉन्स्ट्रेट करेगा आपकी understanding of the original work और main idea of the text, इसी की बात हो रही है। एंड then आपने रीस्टेट करना है, रिकास्ट करना है ऑथर्स के आर्ग्यूमेंट्स को without adding your personal opinion. अपना इंटरप्रिटेशन या अपना ओपिनियन आप ऐड नहीं कर सकते, जो कुछ ऑथर ने लिखा है सिर्फ उसी के ऊपर आप बात करेंगे। एंड then आप अपना फर्स्ट ड्राफ्ट बना देंगे, शॉर्ट पैराग्राफ लिखेंगे जो कि आपको कहलाएगा फर्स्ट ड्राफ्ट, क्योंकि आप इसको बाद में रिवाइज़ करने वाले हो, एडिट करने वाले हो to make the final draft. So thesis statement का और टॉपिक सेंटेंस का आपने मेंशन करना है। एंड then transition devices का आप यूज़ करेंगे, जो कि बहुत सारे हैं transition devices according to the sentence जो यूज़ होते हैं वो आपने लाजमी यूज़ करने हैं। ये चीज़ें आप कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो कि माइंड में रखें हमेशा summary लिखते हुए, वो ये कि summary हमेशा प्रेजेंट टेंस में लिखा जाता है। एंड then इसके अंदर जो है इंक्लूड द ऑथर, ऑथर का आप मेंशन कर सकते हैं, जो टेक्स्ट है उसका टाइटल मेंशन कर सकते हैं, यानी जो आप summary लिखेंगे उसका अपना टाइटल तो नहीं होता क्योंकि वो प्रेसी में होता है। टाइटल का यहाँ पे ये मतलब है कि वो टेक्स्ट कोई नॉवल है तो उस नॉवल का आप नाम लिखेंगे कि this novel written by that writer in which he mentions about this major points in his novel. यहाँ पे कहने का ये मतलब है आपने प्रिसाइज कंसाइज होना है क्योंकि ये summary है, सो इसके अंदर इतने डिटेल्स नहीं होनी चाहिए, रादर देन मोटे मोटे मेजर पॉइंट्स आप शॉर्ट से प्रिसाइज वे में एक्सप्रेस करेंगे। ये साइटेशन देंगे, जो भी आप वर्क आप ओरिजिनल वर्क पढ़ेंगे सो उसका आप साइटेशन देंगे, डायरेक्ट कोटेशंस को आप दे सकते हैं। एंड पहले ही मैंने कहा था कि आप अपना ओपिनियन या अपना इंटरप्रिटेशन ख़ुद से ऐड नहीं कर सकते, जो कुछ ओरिजिनल टेक्स्ट के अंदर है उसी को अपने वर्डिंग में बयान करना है। फिर after writing your first draft उसी को रिव्यू करेंगे, रिवाइज़ करेंगे ताकि कोई मिस्टेक हो तो आप उसको रेक्टिफाई कर सके, करेक्ट कर सके। एंड then आप कोई मेजर पॉइंट आपसे स्किप ना हो, ये रिव्यू इसलिए ज़रूरी है। रिवाइज़ करेंगे योर summary, उसको एडिट करेंगे, मिस्टेक्स करेक्ट करेंगे, उस ऑर्डर का ख़ास ख्याल रखेंगे जो ओरिजिनल टेक्स्ट के अंदर है, और कोई चीज़ रिपीट नहीं करनी बार बार, ठीक है, क्योंकि इससे एक्स्ट्रा या रिडंडेंट इंफॉर्मेशन आपका प्रोड्यूस होगा। आपने ब्रीफ रहना है, to the point, clear, concise and simple language, और ये लॉन्ग नहीं होना चाहिए, ग्रामेटिकल मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए।
Here is some tips या key to write effective essay. वो ये है कि आपका एसे शॉर्ट होना चाहिए, कंडेंस, प्रिसाइज एंड then सिर्फ एसेंशियल पॉइंट्स, मेन पॉइंट्स का आपने डिस्कस करना है, माइनर डिटेल्स के ऊपर आपने नहीं जाना है। एंड then summarise करेंगे, आ, आप इसको exactly word to word translate नहीं करेंगे। आप जो है if there is a long sentence उसको आप रिप्लेस करने के लिए एक शॉर्ट फ्रेज का आप यूज़ कर सकते हैं। वो मैं सैम्पल summary के अंदर आपको डिटेल के साथ समझा दूंगा। एंड then some tips, आप सिर्फ main points of the text को मेंशन करेंगे, जिसके लिए आपको ख़ुद से पूछना होगा डब्ल्यू एच क्वेश्चंस, जिनका हमने जिक्र किया था। यूज़ योर ओन वर्ड्स, अपने वर्डिंग में बयान करना है। राइटर ने जो यूज़ किया है ओरिजिनल टेक्स्ट के अंदर वो वर्ड्स आप यूज़ नहीं कर सकते, अदरवाइज़ आपका प्लेजरिज्म हो जाएगा। And then keep it short, अपने summary को बहुत शॉर्ट रखना है जितना हो सके, ठीक है, क्योंकि प्रेसी की तरह इसमें लेंथ की आ, इतनी वो नहीं है, रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि वन थर्ड होना चाहिए, वन फोर्थ व्हाटसोएवर नहीं, बल्कि शॉर्ट होना चाहिए ओरिजिनल टेक्स्ट से, ठीक है। एंड then objectively लिखना है, यानी इसका ये मतलब है कि आप ख़ुद से अपना ओपिनियन नहीं दे सकते, अपने लाइक्स डिसलाइक अपना इंटरप्रिटेशंस नहीं दे सकते, रादर देन जो ऑथर ने मेन आइडियाज़ डिस्कस किए हैं उन्हीं को डिस्कस करना है। यहाँ पे मेरे पास एक sample है summary, उसको देखते हैं। हमारे पास ये पैसेज गिवन है, इसको हमने summary, इसका summary लिखना है। तो हम इसको रीड करेंगे थॉरली, मेजर पॉइंट्स को हाईलाइट करेंगे, उन्हीं को रीस्टेट करके अपने वर्ड्स में लिखना summary कहलाएगा। फॉर एग्जांपल ये मैंने पढ़ के हाईलाइट किया हुआ है। इन दिस पैसेज किस चीज़ की बात हो रही है, integral part of modern life, ये इंफॉर्मेशन, सोशल मीडिया, फिर इसमें पर्सनल या प्रोफेशनल इंटरेक्शन की वो बात कर रहा है, relationships with friends and family उसकी वो बात करेगा इस पैसेज में, and then sense of community belonging, ये सारे सोशल मीडिया के पॉजिटिव यूजेस की वो बात कर रहा है। नेटवर्किंग है, जॉब हंटिंग है, एंड पर्सनल ब्रांडिंग है, marketing, engaging and then news, communication, और बाद में वो चैलेंजेस की भी बात कर रहा है। सो ये मेजर पॉइंट्स है इस पैसेज के, इसको summary के फॉर्म में, शॉर्ट फॉर्म में हम इस तरह लिख सकते हैं। लेट मी शो यू, ये एक activity था जो कि मैंने अपने स्टूडेंट्स को दिया हुआ था, सो जिसमें मैंने ख़ुद हाईलाइट किए हुए थे मेजर पॉइंट्स, उन्हीं को बस रीस्टेट करके आप अपने वर्ड्स में summary लिख सकते हैं। So this is all about this video. Thank you for watching.